Good evening everyone, welcome to the class 24। स्वागत है एकदम शानदार और बेहतरीन क्लास के अंदर, जहाँ पे हम gk के 30 इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो आपके exam में डायरेक्टली आपसे पूछे जाएंगे। ssc cgl के टीयर 1 और टीयर 2 को हम टारगेट कर रहे हैं और साथ में ALP का पेपर जो आपका आगे आने वाला है इसी साल उसको टारगेट कर रहे हैं और साथ में 2 अप्रैल से 2 मई से जो आपका mts का पेपर है वहां से क्वेश्चन सीधा उठ के आपको आने वाले हैं। ठीक है, शुरू करें यहाँ पे क्लास। उससे पहले शिक्षा की जड़ें कड़वी होती हैं, लेकिन याद रखिए कि फल जो है वो बहुत मीठा होता है। तो कई बार हम ये स्टेटमेंट्स देते हैं ना कि काम करते जाओ, काम करते जाओ, फल की इच्छा मत करो, या फिर सब्र का फल जो है वो मीठा होता है। तो ये शिक्षा जो है ना, ये उसी तरीके का एक काम है जहाँ पे आप एक पेड़ को उगाओ, पेड़ को, पेड़ में बीज डालो, पेड़ को उगाओ, पेड़ को बड़ा होते हुए देखो और फल आपको काफी टाइम के बाद मिलता है। थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ता है, लेकिन फल जरूर मिलता है और वो भी अच्छा फल है ना। तो मेहनत करते जाओ यहाँ पे, ताकि आराम से आपकी जो चीजें हैं ना वो यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो है ना आपकी सारी की सारी। हाँ, पहले तो दीपक भाई को हटाते हैं यहाँ से, क्योंकि उनके हिसाब से उनको कॉल किया और उनको बोला कि आज क्लास नहीं है, तो सभी स्टूडेंट को सॉरी। भाई साहब कहाँ, कौन सी दुनिया में? नहीं नहीं, पहले तो इनको हम हटाते हैं, ये ब्लॉक करते हैं इनको, ये ऐसे प्राणी जो है ना वो इस क्लास में रहने नहीं चाहिए। ठीक है, चलिए याद रखिएगा आपका आ, थोड़ा सा मेहनत लग रहा है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, थोड़ा सा पेशेंस आपका जा रहा है, पर धैर्य रखिए। पढ़ाई करोगे, मन से पढ़ोगे, exams दोगे, रेगुलर रेगुलरिटी रखोगे तो चीजें अच्छे से ना हमेशा आपकी जाने वाली है। ठीक है, चलें शुरू करें क्वेश्चंस के साथ। उससे पहले स्टैटिक gk के टॉपिक्स का सेकंड टॉपिक जो था स्टैचू इन इंडिया, ये आज मैंने किया है, उसको जरूर से एक बार देख लेना। सुबह 11 बजे इसका वीडियो आ चुका है। और तीसरा टॉपिक जो है वो जीआई टैग होने वाला है, तो जीआई टैग जो है ना वो हम यहाँ पे करने वाले हैं। ठीक है, चलिए साइंस की क्लासेस मेरी बढ़िया चल रही हैं आपकी। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी को हम यहाँ पे पूरा कवर करेंगे with each and every topic, सारे थ्योरी, सारे एमसीक्यू, सारा पीडीएफ आपको मिलेगा। और इसमें एडिशनल पॉइंट्स में एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और साथ में एनसीईआरटी न्यूमेरिकल और डायग्राम भी मैं आपको कराने वाली हूँ। आप वैसे तो कोड जो है यूज करते हो ALP, लेकिन आज आप याद रखो इसके ऊपर आपको 499 का ये कोर्स है और इसी कोर्स में आज जो है वो ईद के ऑफर दिया जा रहा है आपको 21 और 22 को, जिसमें 20% का ऑफ है। तो 499 के इस क्लास के ऊपर ना अगर आप 20% का ऑफर लगाएंगे ना EID code लगा के, तो आपको और 20% ऑफ मिलेगा और क्लास लगभग आपको 399 रुपीज की मिल जाएगी। इससे अच्छा यहाँ पे मौका नहीं है। आप आराम से अगर आप साइंस पढ़ना चाहते हैं तो 399 रुपीज में आप ये क्लास को ज्वाइन कर सकते हो। चलो पहला question, who was the first Indian to be elected as a member of British House of Commons? British House of Commons के सदस्य के रूप में चुने जाने वाला पहला भारतीय जो है वो यहाँ पे कौन सा है?
जल्दी जल्दी एक बार फटाफट आंसर करते हैं, है ना। कोई क्वेश्चन में दिक्कत रहेगा तो आप बताना। आज भी क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग से हैं, काफी सारे। तो यहाँ पे दादा भाई नौरोजी करके याद रखें, ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी इनके द्वारा की गई थी। Drain of brain, drain of wealth की थ्योरी कहा गया था यहाँ पे। और लिबरल पार्टी, लिबरल पार्टी से इनको हाउस ऑफ कॉमन्स में जगह दे दी गई थी। Wind blowing constantly in one direction in rocky desert forms what. अगर मान लीजिए कि एक ही डायरेक्शन में हवा जो है वो लगातार एक दिशा में बहती है चट्टानी रेगिस्तान में, तो उसको हम किस नाम से जानते हैं या क्या फॉर्मेशन उसमें होता है? तो आप क्या याद रखोगे, ये मुझे पता है आपको ज्यादा आंसर्स पता नहीं होंगे, तो याद रखें यारदेंग्स के नाम से इनको जाना जाता है। किस नाम से? यार्दन के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। India is developing Chabahar port in which of the following countries. इसका वीडियो अलग से आएगा जिसको मैं अभी डिटेल में एक्सप्लेन कर रही हूँ। पहले आप ये बता दीजिए, भारत चाबहार पोर्ट का विकास निम्न में से किस देश में कर रहा है और अब इसका डेवलपमेंट जो है वो पूरा हो चुका है। 2016 का एक प्रोजेक्ट है जिस प्रोजेक्ट के तहत भारत जो है वो ईरान के अंदर एक चाबहार पोर्ट जो है उसको बिल्डअप करने जा रहा है। ये ट्राइलेटरल ट्रांजिट एग्रीमेंट है, ध्यान से सुनिएगा, ये आपका ट्राइलेटरल ट्रांजिट एग्रीमेंट है। ट्राइलेटरल का मतलब तीन देश इसमें शामिल हैं, कौन कौन से? ईरान, इंडिया और अफगानिस्तान। पूरा पैसा जो है वो इंडिया लगा रहा है, पोर्ट जो है वो ईरान का है और अफगानिस्तान के थ्रू, अफगानिस्तान से होते हुए इसमें ट्रांजिट किया जाएगा किसका? ट्रेड का। ये ट्रेड में हेल्प करेगा। साथ में आप लोग याद रखिए कि ये जो पूरी फॉर्मेशन थी ये नवंबर 2016 में भारत की तरफ से स्ट्रैटेजिक लोकेशन थी, ये स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसको बनाया गया था। स्ट्रैटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब क्या है कि चाइना जो है वो क्या कर रहा है, भारत के आसपास स्ट्रिंग ऑफ पर्ल की एक थ्योरी दे रहा है। कौन सी? String of pearl, string of pearl यानी कि मोतियों की एक माला की थ्योरी जो है वो चाइना फॉलो कर रहा है, जिसको स्ट्रिंग ऑफ पर्ल के नाम से जाना जाता है। भारत के फॉरेन मिनिस्टर के द्वारा एक थ्योरी यहाँ पे लेके आए थे जिसको कहा गया था डायमंड नेकलेस, या फिर इसको पूरा नाम दिया गया था necklace of diamond, necklace of diamond. तो आपको ना ये मैं अलग से एक वीडियो करने वाली हूँ इसके ऊपर, string of pearl versus necklace of diamond. तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल चाइना कर रहा है, वो भारत को हर तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है, ताकि जैसे श्रीलंका पे पोर्ट बना दिया, इधर से होते हुए पूरा पोर्ट बनाया जा रहा है जो कि भारत को पूरी तरीके से समुद्र में घेरने की कोशिश की जा रही है। उसके बदले भारत भी कौन सा कम चला है, भारत ने क्या किया, भारत ने भाई लो तुम्हारे अगर मोतियों की कीमत, मोतियों की कीमत से कहीं ज्यादा कीमत होती है हीरे की, भारत सरकार ने बना दिया नेकलेस ऑफ डायमंड।
जिसमें हमने पोर्ट बनाया सबसे पहले ईरान पे, उसके बाद ओमान में भी हमने एक पोर्ट जो है वो बिल्डअप किया है और धीरे धीरे हम इस पूरे एरिया को कवर करने की, चोक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो चाबहार पोर्ट जो बनाया गया था वो ग्वादर पोर्ट के अपोजिट बनाया गया है। तो अगर ये ग्वादर पोर्ट चाइना ने बनाया है पाकिस्तान के अंदर, किसको टारगेट करते हुए, किसको टारगेट करते हुए, आ, ये ये पूरा इंडिया को टारगेट करते हुए, ठीक है। तो उसके साइड में बिल्कुल जो है वो बना दिया क्या, चाबहार पोर्ट। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे डिटेल आपको जाननी है। अगर आप थोड़ा सा भी बड़े लेवल पे पढ़ेंगे तो आपको याद रहना चाहिए कि बहुत ज्यादा आपको डिटेल्ड इसकी चीजें जो है वो पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। ईरान करके याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विश्व की सबसे बड़ी और गहरी रेल सुरंग जिसका नाम है गॉथर्स बेस टनल किस देश में स्थित है, बताइए। 2015 में हस्ताक्षर किए थे, 2016 में इसको बना दिया गया था। ईरान के पोर्ट की मैं बात कर रही हूँ, चाबहार की। अब यहाँ पे देखो, largest and deepest rail tunnel Gotthard base के नाम से जानी जाती है। स्विट्जरलैंड के अंदर ये बेस्ड है, मतलब ये पूरी जो कैनाल है वो स्विट्जरलैंड के अंदर है, जो कि ये कौन सी कंट्री को कनेक्ट करती है, तो आप स्विट्जरलैंड के दो पार्ट्स को याद रखिए, स्विट्जरलैंड के दो पार्ट को। और याद रखो इस टनल को बनाने के लिए दो दशक लग गए थे, मतलब 20 सालों के अंदर बनके ये टनल तैयार हुई थी, 20 इयर्स। ये बोडियो, स्विट्जरलैंड के बोडियो और अस्टफेल्ड जो जगह है उसको आपस में जोड़ने लग रही है। 57 किलोमीटर की लंबाई के साथ, 57 किलोमीटर की लंबाई के साथ ये दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट ट्रेन बोली जाती है। स्विस एल्प और सदर्न यूरोप, इन दो पार्ट्स को जोड़ती है ये, तो याद रखिएगा दुनिया की सबसे बड़ी रेल टनल जो है वो आपकी स्विट्जरलैंड के अंदर मौजूद है। One of the common forms of representing remote sensing data as information is in the map of. देखिए आपको पता है कि सैटेलाइट्स छोड़ी जाती हैं, ये जो सैटेलाइट्स आपकी छोड़ी जा रही है वो अलग-अलग डेटा देती हैं, जैसे वेदर का डेटा है, सुनामी का डेटा है, कुछ भी फॉरकास्टिंग हो रही है कि भाई कहीं से टॉर्नेडोज आएंगे, हवाओं के बारे में पता लगता है। देखिए दो घंटे बाद बारिश होती है, अगर दो घंटे बाद बारिश होनी है तो आपके फोन में जो है ना वो समझ आ जाता है कि देखो आपके फोन में दिखता है ना डेटा कि दो महीने बाद जो है वो बारिश होने वाली है, करेक्ट, सॉरी दो घंटे बाद बारिश होने वाली है। तो इतना एक्यूरेट डेटा आपको अगर मिल रहा है और रिमोट सेंसिंग डेटा अगर मिलता है तो बबलू बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे इसको थीमेटिक मैप के नाम से जाना जाता है, विषयगत मानचित्र, ठीक है, विषयगत मानचित्र। और भी कोई तरीके के डेटा होते हैं कि हाँ, जैसे कार्टोग्राफी होती है तो मैपिंग करने की जो प्रैक्टिस होती है उसको आप कार्टोग्राफी बोलते हो, जो मैप्स बनते हैं उनको कार्टोग्राफी बोला जाता है। अब जैसे टोपोग्राफी है तो किसी पर्टिकुलर जगह के अंदर आपको कुछ चीजें आइडेंटिफाई करनी है तो वो टोपोग्राफिक मैप होते हैं, ठीक है। इस तरीके के आपके बहुत सारे मैप्स जो है वो बनाए जाते हैं। National income of India is compiled by, national income Bharat की राष्ट्रीय आय संकलित। नेशनल इनकम का मतलब क्या होता है, per day, per month, per स्टेट वाइज कौन से स्टेट की कितनी इनकम है या पूरे भारत की नेशनल इनकम क्या है, जिसके बेसिस पे आप इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन ये सब रेट्स आइडेंटिफाई करते हो। कौन इसको बनाता है? अरे भाई कौन इसको बनाता है? तो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। कौन बनाता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, central statistical organisation. When granite rocks get metamorphosed they form, जब ग्रेनाइट चट्टानें रूपांतरित हो जाती हैं तो वो क्या बनाती हैं? देखो आपके पास तीन तरीके की रॉक होती हैं, जो कि शुरुआत होती है इग्नियस से। इग्नियस को आप क्या बोलते हो? आग्नेय चट्टानों के नाम से जानते हो, है ना, आग्नेय। उसके अलावा आपके पास दूसरी रॉक्स होती हैं मेटामॉर्फ रॉक, और तीसरी बोली जाती है सेडिमेंट्री, यानी कि अवसादी चट्टानें। सेडिमेंट्री क्या होती है? अवसादी। तो इग्नियस रॉक जो है वो कन्वर्ट होती है किसमें? इग्नियस रॉक कन्वर्ट होती है मेटामॉर्फ में या सेडिमेंट्री में। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि ग्रेनाइट रॉक जो मेटामॉर्फ हुई वो किसमें कन्वर्ट होगी? ग्रेनाइट खुद से कैसी रॉक होती है? इग्नियस। अगर वो कन्वर्ट होगी तो किसमें कन्वर्ट होगी? नीज या गनीज के नाम से जाना जाता है। तो आप याद रखिए ग्रेनाइट कन्वर्ट होके क्या बनाती है? नीज बनाती है। ग्रेनाइट इग्निशियस है या इग्नियस है और नीज जो है वो आपकी मेटामॉर्फिक रॉक है, ठीक है। Backward bending supply curve belongs to which market? अच्छा, इकोनॉमी से जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, इकोनॉमिक्स से जो क्वेश्चन आते हैं, या तो उसमें सिंपल डेफिनेशंस आती है, बहुत ही इजी डेफिनेशंस आती है, जैसे रेपो रेट क्या होता है। अभी आपका जो सी एच एस एल का पीछे पेपर हुआ था उसमें रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट जो है वो पूछा था, राइट। उसके अलावा आपको, आपको आपसे इनकी वैल्यू पूछ सकते हैं, आपसे बैंक रेट जो है ना वो क्या होता है, बैंक रेट आपसे पूछा जा सकता है, या तो आपसे सीधा सीधा कुछ कुछ इंपॉर्टेंट जो डेफिनेशंस हैं वो पूछ लेते हैं, है ना। एनएनपी क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, बजट के बारे में कुछ पूछ लिया जाएगा। Budget is a part of economics, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। या फिर शेयर मार्केट के बारे में पूछेंगे, निफ्टी फिफ्टी, सेंसेक्स, ये सब क्या होता है, कैसे आइडेंटिफाई किए जाते हैं, कंपनी जो लिस्टिंग होती है उसका डेटा क्या होता है। तो इधर आपसे ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और अगर कर्व के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जाएँगे तो ये जो है ना ये आपके सिंपल, जैसे फिलिप कर्व हमने कल किया था, अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन से रिलेट करता है। उसी तरीके से बैकवर्ड बेंडिंग अगर बात करेंगे तो आप याद रखिए क्वांटिटी ऑफ लेबर और वेज रेट से रिलेट होता है। मतलब आप लेबर किसी से किसी से काम करा रहे हो, लेबर वर्ड का मतलब होता है मेहनत, है ना, या फिर काफी हार्ड वर्किंग जो लोग होते हैं उनको लेबर, लेबरर कहा जाता है, ठीक है। तो लेबर और उनके हिसाब से आप उनको कैसा पैसा दे रहे हो, कितना पैसा दे रहे हो, ये बैकवर्ड कहा जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लेबर करके याद रखो। श्रम, Sattriya is a classical dance of which state? Sattriya कौन से राज्य का क्लासिकल डांस कहा जाता है?
सतरिया कौन से क्लास का, कौन से राज्य का आपका डांस कहा जाता है? क्लासिकल डांस है भाई, बहुत ही इजी है। अब तो इनमें से तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, जैसे अगर यहाँ से कुछ भी नाम लिए जाते हैं तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। देखो सिंपल सी चीजें हैं, अगर हम इनको डिफाइन भी करने लगेंगे आराम से आप इसको पढ़ो, आपको समझ भी आएगा। कथकली केरला है ना, उसके अलावा केरला से मोहिनी अट्टम भी आता है, भरतनाट्यम तमिलनाडु, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, उड़ीसी उड़ीसा, मणिपुरी मणिपुरी, मणिपुरी मणिपुर। तो क्लासिकल डांस सतरिया कहाँ से रिलेट करता है? असम से रिलेट करता है। हमारे पास आठ क्लासिकल डांस हैं, eight we have classical dance, और उसके अलावा बाकी के सारे जो होते हैं वो फोक डांसेस होते हैं, है ना। तो आठ क्लासिकल डांसेस और बाकी क्या है, फोक डांसेस करके याद रखिए। In which city is India's first post office ATM open? Bharat का पहला पोस्ट ऑफिस एटीएम किस शहर में खोला गया है? देखिए चीजें पढ़ने से होंगी, आप वैकेंसीज का इंतजार कर रहे हो, ये मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ। काफी सारे बच्चे जो हैं वो वैकेंसीज का इंतजार कर रहे हैं और बिना वैकेंसी के वो कहते हैं ना कि बहुत ज्यादा आपकी आ, आती भी नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा कहते हैं ना एफर्ट्स नहीं आते। जब तक हमारे पास कुछ मोटिव नहीं हो, जब तक हमारे पास कोई एक जो है ना ये मतलब पर कोई भी यहाँ पे मोटिव नहीं होता है ना, तो बहुत ही मुश्किल हो जाती है हमको तैयारी करने में। ये बात मैं अच्छे से समझती हूँ, लेकिन फिर भी डिस्पाइट ऑफ दिस आपको जो भी वैकेंसीज हैं वो आने वाली हैं, उसका आप टेंशन मत लो। यहाँ पे आपकी आराम से जो देखिए देना पड़ेगा ना वैकेंसी, मैंने आपको बोला ही था, ऐसा तो है नहीं वैकेंसी दिए बिना बीजेपी इलेक्शन लड़ जाएगी, लेकिन ये है कि वैकेंसीज हो सकती हैं आपकी अक्टूबर नवंबर तक अपडेट हो, इसका कुछ आइडिया नहीं है। पहले खुद ये बयान आए थे कि मार्च के आसपास वैकेंसीज को अपडेट किया जाएगा रेलवे की, लेकिन एक लाख तीस हजार के आसपास इनके पास पोस्ट खाली है रेलवे में, लेकिन ये वैकेंसीज क्या मुहूर्त देख के निकालेंगे, कौन सा मुहूर्त निकलेगा इलेक्शन का, तब जाके वैकेंसीज निकालेंगे। ये बहुत ही मतलब शर्मनाक बात है कि इस देश के अंदर वैकेंसीज पोस्ट खाली होने के हिसाब से नहीं निकाली जाती। इलेक्शंस के लिए अपना जो पोटरा है ना, एकदम पिटारा जो है ना, उसको तैयार करके रखा जाता है। तो एक लाख तीस हजार वैकेंसीज आनी है रेलवे में, लेकिन ये लोग सिर्फ और सिर्फ इंतजार कर रहे हैं इलेक्शंस के डिक्लेयर होने का, राइट। देखते हैं आगे कैसे चीजें जाएंगी। होपफुली मुझे जहां तक पता है या जहां तक लग रहा है अगस्त के आसपास ये डिक्लेयर करेंगे, उससे पहले नहीं। इंडिया का फर्स्ट पोस्ट ऑफिस एटीएम जो ओपन हुआ था वो कहाँ पे ओपन हुआ था? चेन्नई के अंदर, चेन्नई के अंदर। और पी चिदम्बरम जी जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उनके द्वारा जो है इसको त्यागराज जो जगह है, त्यागरया, त्यागरया जगह के अंदर पहला एटीएम खोला गया था।
आजादी, फ्रीडम, फैसिज्म, फिक्शन, ये पुस्तक जो है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? नाम से पता लग रहा है, शो किया जा रहा है कि आजादी हमको मिल तो गई है, लेकिन ना तो फ्रीडम है ना फैस, ना फैसिज्म से फेस फे, फेस करना पड़ रहा है और फिक्शन भरी है। तो अरुंधति रॉय जो जानी जाती है हमेशा अपने नेगेटिव इम्पैक्ट के लिए, या फिर कुछ ऐसे लोग जो हमेशा अपनी जो राय है उसको दुनिया के सामने रखते हैं, तो अरुंधति रॉय करके याद रखिए। ये एसेज हैं इसके अंदर बहुत सारे। Boat races of Kerala are the special feature of which festival? तो आप ओणम, ओणम या पोंगल, ओणम या पोंगल, ओणम तो नहीं, ओणम तो नहीं ना, पोंगल करके याद रखें। देखो ओणम बोला तो ओणम है, पोंगल बोला तो पोंगल, अपना ये आंसर सही लिखे, ओ पोंगल करके लिखो भाई, लर्न करो। केरला में जो बोट रेस होती है वो किस स्पोर्ट्स का फीचर है या किस त्योहार में मनाया जाता है या किस त्योहार के दौरान ये करा जाता है, तो आप केरला के अंदर याद रखो महाबली जो राजा है उनके लिए करते हैं ये। और पंपा नदी के किनारे फोक डांसेस के साथ साथ ये जो बोट रेस है वो परफॉर्म की जाती है। हार्वेस्ट सीजन के लिए बोलते हैं यहाँ पे ना, हार्वेस्ट सीजन में मनाई जाती है। भारतीय खगोलीय वेधशाला निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? In which of the following states is located the Indian Astronomical Observatory? Indian Astronomical Observatory, भारतीय खगोलीय वेधशाला भारत के किस राज्य के अंदर लोकेटेड है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Institute of Astrophysics, Institute of Astrophysics जो बैंगलोर में लोकेटेड है, उनके द्वारा लद्दाख के अंदर इस इंडियन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी को बनाया गया है। और यहाँ से जो है ना आपको सारे प्लैनेट्स क्लियरली नजर आते हैं। कभी अगर आपको मौका मिले तो दिल्ली में भी और काफी सारी जगहों पे, जैसे जोधपुर हुआ या आपका हिमाचल में भी होता है, कई सारी स्टेट में आपके ये शोज कराए जाते हैं, एस्ट्रोनॉमिकल शोज होते हैं। कुछ टिकट लेके वो आपको ना ये दिखाते हैं, आ, सा, ये सारे प्लैनेट्स दिखाते हैं। तो उसमें आपको कभी देखने का मौका मिले तो जरूर से देखिएगा। जुपिटर और सैटर्न जो है वो बिल्कुल क्लियर नजर आते हैं। सैटर्न तो अपनी सुंदर सी ब्यूटीफुल रिंग्स के साथ क्लियरली नजर आता है। तो ऐसी चीजें यहाँ पे देखना है, ठीक है। तो क्या हुआ भाई, इसमें क्या हो गया? ओणम केरला के फेस्टिवल को लिए भी, भी बोलते हैं। ओणम तो केरला में भी मनाया जाता है किंग महाबली के लिए, और क्वेश्चन में लिखा ही है बोट रेसेस के लिए। नहीं, बोट रेसेस ऑफ केरला आदि स्पेशल फीचर ऑफ ओणम, बस इतना आप याद रख लो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है बिल्कुल। यहाँ पे ओणम जो है, आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि ओणम जो है वो सिर्फ और सिर्फ तमिलनाडु में मनाया जाता है? ऐसा कहीं पे भी नहीं है कि ओणम सिर्फ तमिलनाडु में मनाया जाता है। ओणम जो है वो आपका आ, ये केरला के अंदर भी ऑब्जर्व किया जाता है। अच्छा ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है, चलो एटलीस्ट आपका ये चीज क्लियर तो होगा। Boat races, Onam annual Hindi Hindi हिंदू फेस्टिवल बोला जाता है, ठीक है, annual Hindu festival. South India की सारी स्टेट्स में ये फेस्टिवल मनाया जाता है। ऑल्दो पोंगल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे या ओणम की बात करें, तमिलनाडु में देखा है पोनम आज तक तम, तमिलनाडु के लिए ही पढ़ते आए हैं। अरे तो यहाँ पे अब आप याद रखो, पोंगल जो है वो आप केरला के लिए भी रिलेट करोगे आज के बाद से, ठीक है। अगर कहीं पे भी कंफ्यूजन है तो इसको भी ठीक कर लो। यहाँ पे केरला, केरला बोट रेसेस जो की जाती हैं केरला के अंदर, वो आपकी ओणम के अंदर, आंसर ओणम करे ये केरला के लिए, चलो ठीक है। इसमें boat races of Kerala are the special feature of which festival, याद कर लो आप, देखो याद आप दोनों कर लो, लेकिन बोट फेस्टिवल की अगर हम बात कर रहे हैं तो ओणम कर लेते हैं इसमें, ठीक है, ओणम ही कर लेते हैं, इसमें पोंगल नहीं आएगा, आंसर आपका ओणम ही होगा। लेकिन हाँ पोंगल और ये फेस्टिवल्स जो हैं वो आपके पंपा नदी के किनारे, आंसर ओणम, ओणम करेक्ट करते हैं इसको, आंसर जो है वो ओणम है। लेकिन जो पोंगल फेस्टिवल है वो तमिलनाडु का मेन फीचर है, लेकिन ऑब्जर्व जो है वो केरल में भी किया जाता है, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, पोंगल आपका केरला और तमिल, देखो पोंगल केरला और तमिलनाडु दोनों में मनाया जाता है, ये स्टेटमेंट नंबर वन, ठीक है। अब दूसरी स्टेटमेंट, बोट रेसेस केरला की जो है ये कौन से फेस्टिवल से रिलेटेड है, ये स्पेशली ओणम से रिलेटेड है। अब ठीक है, अब तो कोई गड़बड़ नहीं है, ये स्पेशली ओणम से रिलेट करती हैं, ठीक है। यहाँ पे लद्दाख लर्न कर लेते हैं। Who amongst the following determines the qualification which shall be requisite for the appointment as member of Finance Commission in India? बताइए निम्नलिखित में से कौन योग्यता का निर्धारण करता है जो भारत में वित्त आयोग के सदस्यों के रूप में नियुक्त किया जाता है। अब इस क्वेश्चन के साथ सबसे पहली चीज जो मुझको लर्न होनी चाहिए वो ये कि फाइनेंस कमीशन जो है वो आता है हमारे 280 नंबर के आर्टिकल में। दूसरा चीज इसमें लिखा हुआ है अपॉइंटमेंट, तो अगर मैं कभी आपसे अपॉइंटमेंट का आर्टिकल पूछती हूँ कि फाइनेंस कमीशन की जो अपॉइंटमेंट की जाती है उसका आर्टिकल कौन सा है, तो आप लिखोगे यहाँ पे 280 का जो सेकंड वाला आर्टिकल है ना, 280 का सेकंड, ये यहाँ पे अपॉइंटमेंट करता है फाइनेंस कमीशन के मेंबर्स की। किसकी? फाइनेंस कमीशन के मेंबर्स की। अगर ये स्टैटिस्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखो तो 280 जो है वो क्या हो गया, स्टैट्यूटरी बॉडी है, मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हुई है, संविधान में लिखी हुई है, और संविधान में अगर लिखी हुई है तो आपको पार्लियामेंट जो है वो एक्ट के द्वारा ही इसको यहाँ पे कन्वर्ट करेगा, या एक्ट के द्वारा ही आप जो वित्त आयोग है उसके सदस्यों की नियुक्ति जो है वो करोगे, ठीक है। तो पार्लियामेंट बाय लॉ और आर्टिकल अगर इसमें लिखा जाएगा तो 280 का 2 जो कि अपॉइंटमेंट के लिए है, और इसी का पार्ट नंबर 2 जो है वो आपके यहाँ पे पार्लियामेंट लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट by an act will appoint the members of the finance commission. तो 280 फाइनेंस कमीशन, 280 का 2 अपॉइंटमेंट और 280 के 2 का भी 2 जो है वो parliament by an act appointment करेगा। ये भी जो है ना यहाँ पे याद रखना है, ठीक है, ये भी पॉइंट याद रखिए। Red soil found in which region of India? लाल मिट्टी भारत के किस क्षेत्र में पाई जाती है? रेड सॉइल, लाल मिट्टी भारत में कौन से राज्य में पाई जाती है बताइए जरा। हम सॉइल का अगर मैप देखते हैं तो यहाँ पे आपको समझ भी आएगा। रेड सॉइल देखो, रॉय, लाल मिट्टी तमिलनाडु में पाई जाती है, ठीक है, नीचे से ऊपर तक जाते हैं। तमिलनाडु में, कर्नाटका के साउथ वाले पार्ट में पाई जाती है, आंध्रा के अपर पार्ट में यानी कि नॉर्दर्न नॉर्थ वाले पार्ट में पाई जाती है, राइट। उसके अलावा एमपी में पाते हैं, मतलब एमपी में है रेड सॉइल, बढ़िया से है। छत्तीसगढ़ में है, बढ़िया से है। तो ये बेसिकली आपकी कहाँ पे लोकेटेड है? आपके सदर्न पार्ट में है, ठीक है, और सदर्न में भी आपके ईस्टर्न और सदर्न दोनों पार्ट में लोकेटेड है। तो southern and southern and eastern part of Deccan plateau, Deccan के पठार कौन सी जगह को बोलते हैं भारत के? अगर आप मैप को थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो ये वाला जो पार्ट है वो है दक्कन का पठार, ठीक है, ये सारा एरिया जो है वो दक्कन का पठार कहा जाता है। और यहाँ पे पूरे में आपको मैक्सिमम रेड सॉइल ही पाई जाती है या रेड सॉइल ही मिलती है। Which day is celebrated as Malala day? तो ये यूसुफ मलाला ही हैं जिनको पीस प्राइज मिला था कैलाश सत्यार्थी के साथ। ये वही यूसुफ मलाला हैं, तो इनको पीस के लिए और सोशल एक्टिविस्ट के नाम पे इनको ये दिवस घोषित किया हुआ है 12 जुलाई। Which type of soil is found in the coniferous forest? किस प्रकार की मिट्टी में शंकुधारी वन जो है वो पाए जाते हैं? तो इसमें आप कॉनिफरस फॉरेस्ट के लिए याद रख लो, यहाँ पे फंगस जो है वो बहुत ज्यादा ग्रो करती है इन प्लांट्स, इन वाली जगहों पे। और कॉनिफरस, कॉनिफरस आप इस तरीके के प्लांट्स को बोलते हो, क्रिसमस ट्री होते हैं ना उनको, उनके लिए जो मिट्टी होती है ना वो पॉडजॉल करके बोली जाती है। The Motilal Nehru committee which submitted its reports report in 1928 had which of the following point? बताइए, मोतीलाल नेहरू समिति ने 1928 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, इनमें से कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है उन पॉइंट्स में जो है वो लिखा गया था। देखिए इसी पॉइंट के लिए या मोतीलाल नेहरू जी का जो पॉइंट था उन्हीं के ऊपर भारत के ऊपर जो सोवेरेनिटी थी, दो लोगों की एक सदस्य कमेटी, मतलब दो लोगों की एक कमेटी बनाई गई थी जिसमें मोतीलाल नेहरू जी के पॉइंट्स को पढ़ा गया था। मोतीलाल नेहरू पेशे से वकील थे और उनके द्वारा कुछ पॉइंट्स जो है वो रखे गए थे। बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। डोमिनियन स्टेटस की बात कर ले, डोमिनियन स्टेटस का मतलब क्या है?
भारत 1947 में आजाद हो गया है, लेकिन आप उसे पूरी तरीके से छोड़ के नहीं जाओगे क्योंकि ये नया देश है, यहाँ पे लोगों को पता नहीं है कि कैसे काम करना है, या फिर हमें अभी गवर्नमेंट सिस्टम में अगर इकलौता छोड़ के जाएंगे तो हो सकता है कई दूसरे देश जो है ना वो भारत के ऊपर कब्जा करने की कोशिश करे या भारत को दबाने की कोशिश करे। तो 1947 में भारत देश आज़ाद था, लेकिन 1947 से लेके 1950 तक ये तीन साल जो है वो हम डोमिनियन स्टेटस में रहे थे, यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे वो अभी भी रिप्रेजेंटेटिव थे और वो हमको सपोर्ट कर रहे थे अपना संविधान बनाने में और अपनी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको स्थापित करने में। इसी को डोमिनियन स्टेटस के नाम से भी जाना जाता है। तो डोमिनियन स्टेट करके, डोमिनियन स्टेटस करके यहाँ पे याद रखिए, ठीक है, dominion status. Which of the following countries domestic intelligence agency is known as Amaniyat? ये बताओ किस देश की घरू, घरेली घरेलू खुफिया एजेंसी को अमानियत के नाम से जाना जाता है? सुना है ना आपने, जैसे भारत की जो खुफिया एजेंसी है वो है रॉ। रॉ में जो लोग होते हैं वो काफी स्पाई तरीके से काम करते हैं। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसको फुल फॉर्म दिया जाता है और आर एन काओ के द्वारा इसको स्थापित किया गया था इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में। आर एन काओ इनके द्वारा स्थापित किया गया था। तो भारत की जो खुफिया एजेंसी है उसका नाम क्या है? रॉ। उसी तरीके से मोसाद जो है वो किसकी बोली जाती है? इसराइल की बोली जाती है। तो अमानियत जो है वो किसकी, अमानियत, अमानियत आपको नहीं लगता अफगानिस्तान की है? ईरान में इतना कैसे जोर पकड़ गया आपका? अफगानिस्तान करके याद रखिए, अफगानिस्तान। अमानियत जो है वो खुफिया एजेंसी है किसकी? अफगानिस्तान की। Who all are included in the jurisdiction of Lokpal? Lokpal के अधिकार क्षेत्र में कौन लोग आते हैं? प्राइम मिनिस्टर आता है क्या लोकपाल में? मिनिस्ट्रीज, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट कोई आता है? Prime minister, minister, minister of parliament, group A B C D officers, जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं वो सब के सब लोकपाल के अंडर में आते हैं। खाली आप प्रेसिडेंट को छोड़ दो, वाइस प्रेसिडेंट को छोड़ दो, उसके अलावा सारे लोग जो हैं वो लोकपाल के अधिकार के अंदर आते हैं। आप उनसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। रुद्र दमन का जूनागढ़ शिलालेख किस भाषा में लिखा हुआ है? तो जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन जो है वो गिरनार रॉक इंस्क्रिप्शन जो बोली जाती है उसके लिए कहा जाता है, और इसकी पूरी भाषा जो है वो संस्कृत में लिखी हुई है जूनागढ़ के और इंस्क्रिप्शंस की। Which of the following is incorrectly match या नॉट करेक्टली मैच? इंदस, ये आपकी नदी और उनकी सहायक नदियों के बारे में लिखा हुआ है। इंदस, श्योक, गंगा, गंडक नदी, गोदावरी, म्यूसी, कृष्णा, तुंगभद्रा। आपको इनमें से कोई ऐसी नदी है जिसकी ट्रिब्यूटरी नदी जो है वो आपको गड़बड़ लग रही है? गोदावरी नदी, देखो म्यूसी जो है वो किसकी ट्रिब्यूटरी बोली जाती है?
पेनगंगा, वेनगंगा, वद्रा, इंद्रावती, पार, पार्वती, ये सारी जो है वो गोदावरी की सहायक नदियां हैं, ठीक है। लेकिन म्यूसी जो है वो मूसी जिसे कहते हैं, मूसी जिसे कहते हैं, मूसी बोला जाता है, मूसी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है, ये सहायक नदी है कृष्णा नदी की। और मूसी फेमस इसलिए है क्योंकि मूसी के ऊपर ही हैदराबाद आपका रेजाइड करता है, मतलब इस नदी के किनारे हैदराबाद है, ठीक है। इंदस शोक नदी, शोक की नदी के कहा टीयर, टीयर रिवर के नाम से जाना जाता है। गंडक और तुंगभद्रा जो है वो कृष्णा नदी। तो आप याद रखो मूसी नदी कृष्णा नदी की सहायक सहायक नदी है और उसके किनारे हैदराबाद बसा हुआ है। जबकि गोदावरी में आपकी पेनगंगा, वेनगंगा, इंद्रावती ये सारी नदियां आती हैं। Tides in the sea are caused by, tide जो सी में आती हैं, समुद्र में जो ज्वार भाटा या समुद्र में जो आपकी लहरें भी आ रही हैं वो किस रीजन की वजह से आती हैं, उनका मेन रीजन क्या है? सन एंड मून करके याद रखें। अरे नहीं, इफेक्ट ऑफ सन और इफेक्ट ऑफ मून, इनको आप कभी भी सेपरेट मत करना। जो ये नदियों में टाइड्स आती हैं ना, ये आ, समुद्र में जो टाइड आती है उसमें ग्रेविटेशनल फोर्स होता है both sun and the moon, सूरज का और चंद्रमा का, दोनों का यहाँ पे आपका इफेक्ट ग्रेविटेशनल फोर्स बोला जाता है। The canal joining Baltic Sea और नॉर्थ सी, नॉर्थ सी और बाल्टिक सी, नॉर्थ सी जो है वो आपका बाल्टिक सी और नॉर्थ सी, ये दोनों आपके यूरोपियन नेशंस के आसपास है। स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड, इनके आसपास ये जुड़े हुए हैं, मतलब ये दो पार्ट्स अलग अलग हैं जिनको कील कैनाल जो है वो जोड़ती है। कौन जोड़ता है? कील कैनाल। इसको कौन जोड़ रहा है? Kiel canal. After the general election the pro tem speaker is, आम चुनावों के बाद प्रोटेम स्पीकर जो है वो कैसे चुना जाता है या किसके द्वारा चुना जाता है? प्रोटेम स्पीकर कौन होता है? जैसे आपकी लोकसभा के इलेक्शन है, ठीक है, 2024 में लोकसभा के इलेक्शन है, इलेक्शन की तारीख जब हो जाती है तय, तो उस समय जो पिछली जो सरकार थी उसका टर्म जब ओवर होता है, तो जैसे आज उसका आखिरी दिन है, ठीक है, तो बर्खास्त हो जाएगा। जो स्पीकर आपने चुना था वो स्पीकर उसी चुनी हुई पार्टी में से आता है जो मेजोरिटी लीड कर रही है। अब अगर मान लीजिए कि पार्टी जो है वो हट गई है तो स्पीकर जो है क्योंकि उसी पार्टी का है उसको भी हटना पड़ेगा, क्योंकि पूरी की पूरी आप जो मेंबर्स हैं उनको ही आप खारिज करोगे या पूरी की पूरी जो टीम है वही खारिज हो जाएगी ना। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा कि 2024 के अंदर जो इलेक्शन होंगे उससे पहले पूरी की पूरी जो पार्टी है वो बर्खास्त कर दी जाएगी, लेकिन नई पार्टी के बनने तक बीच का जो समय होगा उसमें एक प्रोटेम स्पीकर जो है उसको चुना जाता है। तो प्रोटेम स्पीकर चुना कैसे जाता है? प्रेसिडेंट चुनते हैं पार्लियामेंट के मदद से, लेकिन सीनियर मोस्ट, अच्छा इसमें क्या लिखा है, After the general election the pro tem speaker is appointed by, elected by Lok Sabha, appointed. देखो सीजेआई का तो कहीं पे रोल नहीं है, इलेक्टेड बाय लोकसभा भी नहीं लिखेंगे। ये हो जाता है कि भाई ऐसा है जब कुछ भी नहीं हो रहा है तो अभी हाल ही फिलहाल आप क्या कर दो, जो सीनियर मोस्ट मेंबर है ना लोकसभा का, उसको बना दो यहाँ पे स्पीकर। ये लिखा हुआ है, ठीक है, ये लिखा हुआ है। तो जन, और इसमें पार्लियामेंट जो होती है वो इसको चुनती है और इसका जो अपॉइंटमेंट होता है वो प्रेसिडेंट के द्वारा अप्रूव किया जाता है। प्रेसिडेंट के द्वारा अप्रूव किया जाता है, अपॉइंट नहीं किया जाता है। इस क्वेश्चन में बी वाला ऑप्शन सही क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें अपॉइंटेड लिखा हुआ है, प्रेसिडेंट अपॉइंट नहीं करता है, प्रेसिडेंट अप्रूवल देता है। क्योंकि वैसे भी आपको पता है कोई भी काम प्रेसिडेंट की अप्रूवल के बिना तो वैसे भी नहीं होता पार्लियामेंट का। तो चुना कौन जाएगा? जो उस लोकसभा का सबसे वरिष्ठ नागरिक होगा, सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर होगा, और उस पे प्रेसिडेंट को अपनी अप्रूवल देनी होगी, अपॉइंटमेंट नहीं देनी होगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये क्वेश्चन कभी भी आपको इस भाषा में लिखा है तो आप इसमें जो आंसर चूज करेंगे वो होगा डी। कौन सा आंसर होगा इसमें? डी करके। The form of oath of office for a minister for the union in of India is enshrined is. Bharat के संघ के लिए एक मंत्री के पद की शपथ का जो रूप है वो कौन से शेड्यूल या अनुसूची में लिखा हुआ है? दोनों में डिफरेंसेस आप समझ लो। प्रेसिडेंट अपॉइंट नहीं करता, प्रेसिडेंट अप्रूवल देता है। प्रोटेम स्पीकर को पार्लियामेंट जो है वो चुनती है और उसमें भी ऐसा चुनने वाला कुछ होता नहीं है। आप लोग याद रखो कि जो सीनियर मोस्ट मेंबर होगा उसको कुछ दिन के लिए स्पीकर बना दिया जाता है। प्रोटेम, प्रोटेम मतलब डमी की तरह आप समझ लो, डमी। फर्स्ट शेड्यूल क्या है? स्टेट और यूनियन टेरिटरी। सेकंड आपका शेड्यूल क्या है? सैलरीज के बारे में लिखा हुआ है, प्रेसिडेंट की, प्राइम मिनिस्टर की, इन सब की सैलरी कितनी होगी, चीफ जस्टिस की, सुप्रीम कोर्ट की, सीएजी की। थर्ड शेड्यूल में क्या मेंशन किया है? ओथ ऑफ द ऑफिस, ठीक है। थर्ड में आपका ओथ हो जाता है। पहले में आपकी स्टेट और यूटीज हो गए, भारत के स्टेट और यूटीज हो जाते हैं। सेकंड में सैलरी, थर्ड में ओथ हो जाता है और फोर्थ शेड्यूल में लिखा जाता है seat allocation for the Rajya Sabha, ठीक है, seat allocation for the Rajya Sabha. Rajya Sabha में सीट्स का जो वितरण है वो किस तरीके से होगा, तो आंसर थर्ड हो जाएगा। संसदीय शब्दावली के संदर्भ में हम विधायकी प्रक्रिया के एक नियम को क्या कहते हैं जिसके तहत एक प्रस्ताव पर आगे की बहस को रोका जा सकता है? In the terms of parliamentary terminology, what do we call a rule of legislative procedure under which a further debate on motion can be stopped? देखिए किसी चीज पे अगर बहस हो रही है, भाई हो गया, हो गया बहस, चलिए इसके ज्यादा हम आगे हम बहस नहीं करेंगे और एक निर्णय पे आ जाते हैं। तो उसके लिए क्या टर्म को यूज किया जाता है? नहीं जी, आ, गिलेटिन आपका अलग वर्ड है, गिलेटिन या जिलेटिन जो बोला जाता है that is a different thing. जब मैंने एक मोशन किया, कोई भी मोशन पारित हुआ, गिलेटिन क्या होता है? देखो वो हो गया एक एफिशिएंसी, जैसे आपका <clears throat> इतना उसमें कंफ्यूज नहीं करो। देखो जिलेटिन के लिए हम लिखते हैं कि जैसे मान लीजिए एक टाइम आपने एलोकेट कर दिया, ठीक है, time allocation for the discussion of a bill, for the discussion of bill, for the discussion of bill. एक बिल के ऊपर अगर आपका एक टाइम फिक्स हो गया है कि चलो आज दोपहर में दो बजे हम इस बिल पे डिस्कशन करेंगे, वो चीज जो है वो जिलेटिन हो जाती है या गिलेटिन के नाम से जाना जाता है। अगर आपको एक मोशन है उसमें बहुत ही बहस हो रही है, आप उसे कंक्लूजन पे लेके आगे, अब आप बोलोगे भाई क्लोज करो इस बात को, हो गया, अब इसके ऊपर हम कोई डिस्कशन फर्दर नहीं करेंगे, तब उसको क्लोजर कहते हैं। क्या होता है? क्लोजर। जिलेटिन, गिलेटिन वर्ड जो भी आप पढ़ते हो यहाँ पे उसके लिए याद रखो, ये टाइम जो एक बिल के लिए दिया जाता है वो गिलेटिन होता है, और क्लोजर जहाँ पे आपने किसी भी एक बिल के ऊपर जो डिबेट है उसको रोक दिया गया है। Nagaland was created as a separate state in which year? Nagaland Bharat का उन्नीस सौ सैंतालीस में तो हिस्सा नहीं था। आप फॉर that matter आप नॉर्थ ईस्ट के ज्यादातर स्टेट्स की अगर बात करोगे तो ज्यादातर स्टेट भारत का हिस्सा नहीं थे। नागालैंड जो भारत का हिस्सा बना था और, अ, जिस सीक्वेंस में बना था उसको आप सिक्सटीन्थ स्टेट बोलते हो, और थर्टीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से, तेरहवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से नागालैंड को क्रिएट किया गया था एज अ सेपरेट स्टेट। उससे पहले ये असम के साथ था, है ना, ये बाद में सारे बने हैं ना धीरे धीरे। नाइनटीन कौन सी तारीख? एक दिसंबर, एक दिसंबर, अरे वाह क्या बात है, उन्नीस सौ बहत्तर। ये तो नागालैंड की बात कर रहे हैं हम, अरुणाचल प्रदेश की बात नहीं कर रहे हैं। उन्नीस सौ बहत्तर आप अरुणाचल प्रदेश तक लेके जा रहे हो इस चीज को। नागालैंड भारत की सोल, सोलवा राज्य बनता है, ये बनता है एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को, फर्स्ट दिसंबर नाइनटीन सिक्सटी थ्री को। और जब नाइनटीन सिक्सटी थ्री को पहली बार इसको क्रिएट किया गया था तो इसके अंदर जो डिस्ट्रिक्ट्स की संख्या थी वो थी तीन, टोटल तीन डिस्ट्रिक्ट बने थे। और नागा पार्टी जो है वो इसमें काफी ज्यादा कॉमन आपकी हो रही थी, मतलब सबसे ज्यादा जो आपको दिखाई दे रही है वो नागालैंड की पार्टी है। नागा, नागा मूवमेंट या नागा ट्राइब्स जिसे कहते हैं वो सबसे ज्यादा उस समय पे प्रोमिनेंट था। देखिए नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को भारत में मिलाने का जो श्रेय है ना वो नेहरू जी को जाता है, ये बात याद रखिएगा। कोहिमा, मोकोंगचुंग और तुएनसिंग, ये तीन रा-, तीन डिस्ट्रिक्ट जो है वो उस समय नागालैंड के अंदर आपके लोकेटेड थे। और आप आज भी याद रखो कि नागालैंड के अंदर कोन्याकाज, कोन्याकाज नागालैंड की सबसे बड़ी ट्राइब है। और नागालैंड में हमेशा ट्राइबल रूल थोड़ा सा ज्यादा रहता है। कोई भी प्रधानमंत्री या कोई भी लीडर नागालैंड में जाके बात करना चाहे तो वहाँ के जो मेजर लीडर्स है ना वो ट्राइबल लीडर्स हैं जिनसे बात करनी पड़ती है, ठीक है। नागालैंड की राजधानी क्या बोली जाती है? कोहिमा।
नागालैंड का राजधानी क्या है आपका? कोहिमा। चलिए, the Narmada water dispute tribunal was constituted to resolve the water sharing between. आपको पता है भारत की आठ या नौ शायद ऐसी नदियाँ हैं जिनमें भारत में आपस में ही राज्यों में लड़ाई होती है कि भाई इतना पानी तुम्हें लेना है, इतना, मतलब पाकिस्तान से हम तो हम पाकिस्तान तो हमसे बाद में लड़ेगा और पाकिस्तान से तो हम कैसे भी ना कैसे करके निपट ही लेते हैं, लेकिन हमारे अंदर की कलह जो है ना वो खत्म ही नहीं होती। 1956 में आपका एक इंटर वाटर ट्रिब्यूनल बनाया गया था, inter inter state water dispute act बनाया गया था 1956 के अंदर, जहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो होती हैं या फिर स्टेट और स्टेट में आपस में अगर लड़ाई होगी तो इसको इसको जो इसका जो इसका जो डिस्प्यूट है ना उसको सॉर्ट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ पे बीच में आएगी और पार्लियामेंट जो है वो बीच में आएगी। तो सुप्रीम कोर्ट को ये ऑर्डर दिया गया था कि अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो सुप्रीम कोर्ट इसमें हस्तांतरण हस्तांतरण करेगी, हस्तक्षेप करेगी। तो ये याद रखो, नर्मदा वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल, ये वाटर शेयरिंग जो है ये तीन राज्यों के बीच में हो रहा है। कौन कौन है? गुजरात है, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, इसमें राजस्थान भी बीच में घुसता है, ठीक है। तो नर्मदा नदी का जो पानी है उसको वैसे तो गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश लिखेंगे, पर राजस्थान इसमें बीच में अलग से कैनाल वैनाल के चक्कर में घुस जाता है यहाँ पे। इसको आप क्या बोलते हो? इंटर वाटर डिस्प्यूट, ठीक है। दूसरा चीज ये कि इसमें ना आप आर्टिकल भी याद रखोगे, कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 262। आर्टिकल नंबर 262 के तहत ही जो आपके वाटर डिस्प्यूट्स होते हैं उनको सॉल्व किया जाता है, है ना, इनको सॉल्व करते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ये यूनियन गवर्नमेंट को पावर देती है कि ये जो ये भी मैटर्स है ना इनके ऊपर आप प्रेजेंटेशन बोल सकते हो, स्टेट्स को बोल सकते हो, और जो सुप्रीम कोर्ट है वो इसके ऊपर अपना वर्डिक्ट दे सकती है, या फिर हाई कोर्ट्स जो है वो वर्डिक्ट दे सकते हैं। तो पीछे भी आया भी था किसी स्टेट का डिस्प्यूट का वर्डिक्ट भी आया था। अब जैसे आप याद रखो, देखो कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा, कावेरी, कृष्णा फिर से लड़ाई के मामले में, उसके अलावा मंडोवी नदी और साथ में आपकी वन वंशधारा नदी, इन नदियों में ये जो राज्य हैं ये आपस में लड़ रहे हैं। और गोदावरी नदी के पीछे तो देखो एक भी राज्य छूटा तो कोई नहीं, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश और उड़ीसा, ये तीनों के तीनों लड़ाई कर रहे हैं। नर्मदा नदी जो यहाँ पे आपने पढ़ा अभी पीछे, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र, ये चार राज्य लड़ाई करने लग रहे हैं। कृष्णा नदी की बात करें, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कृष्णा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तो ऐसे करके ना ये लोग अपने आप ही लड़े जा रहे हैं बिना किसी बात के। आर्टिकल 262 लर्न कर लो यहाँ पे। ये हाँ जी, गोदावरी नदी जो है वो नासिक त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। The amendment procedure laid down in the constitution of India In is the is on the pattern of constitute amendment procedures क्या होते हैं? जैसे आपने आपका पीछे की कोई चीज है या संविधान में आपको कुछ बदलाव करने हैं, अमेंडमेंट का मतलब है संशोधन करना या बदलाव करना। ये अमेंडमेंट जो है वो आपने कौन से आ, किस चीज से ले डाउन किए हैं या कहाँ से लिए हैं? भारत के ही किसी एक्ट से लिए हैं या फिर आपने यूनाइटेड किंगडम या साउथ अफ्रीका से लिए हैं? कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव आपने जो लिए हैं वो कहाँ से लिए हैं? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका, ठीक है। लास्ट बता दीजिए, नेशनल यूनिटी डे ऑब्जर्व किया जाता है मेमोरी में, याद में, किस नेता के बर्थडे पे? तो इसमें तो कहीं ज्यादा दिक्कत नहीं है। इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर है ना, इकतीस अक्टूबर को आप नेशनल यूनियन डे जो है वो ऑब्जर्व करते हो। इकतीस अक्टूबर 1875, 31 अक्टूबर 1875 को किसका जन्म हुआ था? सरदार वल्लभ भाई पटेल का, ठीक है। और इनको पोस्टमसली सरदार वल्लभ भाई पटेल को कौन से साल में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो 1991 में सरदार वल्लभ भाई पटेल को सम्मानित भी किया था, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जितने भी भारत के अंदर राजे रजवाड़े हैं उन सबको यूनाइटेड किया था और भारत के 552 राजे रजवाड़ों को भारत के अंदर मिलाया था, जिसमें से हैदराबाद और जूनागढ़ ये दो राज्य जो हैं वो काफी ज्यादा मेहनत और मशक्कत से पटेल जी भारत के अंदर लेके आ पाए थे। हाँ जी बिल्कुल, विस्मरक ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं और डेप्यूटी पीएम और होम मिनिस्टर भी ये भारत के पहले रह चुके हैं। चलें अभी बंद करते हैं, है ना, इतना क्वेश्चंस बहुत हैं, आप इनको रिवाइज करो। टेलीग्राम पे मैं इसको अपडेट कर रही हूँ फटाफट। और स्टैटिक gk के जो हंड्रेड टॉपिक्स हैं उनको करना नहीं भूलिए। मैंने आपको टाइगर रिजर्व्स और दूसरा टॉपिक आज स्टैचू ऑफ इंडिया, जिसमें पहला ही स्टैचू हमने स्टैचू ऑफ यूनिटी यानी कि पटेल जी का यूनिटी, पटेल जी का स्टैचू जो है उसको यूनिटी स्टैचू कहा जाता है, वो पढ़ा था। नेक्स्ट आपका जीआई टैगिंग जो है ना वो हम करने वाले हैं, ठीक है, जीआई टैगिंग, तो ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी, याद रखिए। साइंस की जो क्लासेस हैं वो आप मेरे साथ फॉलो कर सकते हो। मैं आपको पूरा साइंस की थ्योरी करा रही हूँ इस साइंस स्पेशल के अंदर, पूरी साइंस की थ्योरी जो है ना वो आपकी इसमें होने लग रही है, तो पूरा साइंस थ्योरी आप यहाँ से कर सकते हो। बायो, फिजिक्स और केमिस्ट्री, ये तीन सब्जेक्ट्स हम करेंगे जिसमें हम एमसीक्यूज पूरे हर एक टॉपिक के देने वाले हैं। आपको पीडीएफ हर एक टॉपिक की मिलेगी, जो कि जितने भी बच्चे अभी कर रहे हैं उनको क्लियरली आइडिया है ना, हर चीज आपको मिल रही है। एएलपी स्पेशल इसलिए इसको बोला जा रहा है क्योंकि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और एनसीईआरटी न्यूमेरिकल्स और डायग्राम्स आपको मिल जाएंगे। इस क्लास को अगर आप आज और कल के अंदर ज्वाइन करते हो तो आप इसमें ईआईडी ईद ऑफर जो है वो लगा सकते हो और 20% का ऑफ ले सकते हो। तो ऑलरेडी ये क्लास जो है वो आपकी फोर नाइनटी नाइन रुपीज में है, ठीक है। और अगर आप 20% ऑफ लगा के करोगे इस क्लास को परचेज तो तकरीबन थ्री नाइनटी नाइन रुपीज की आपकी ये क्लास हो जाएगी, जो कि मेरे ख्याल बहुत ही ज़्यादा रीजनेबल आपकी हो रही है। तो साइंस की क्लासेस आपकी शाम को चल रही हैं, एग्जैक्टली आठ दस मिनट के बाद, दस दस मिनट के बाद मैं आपकी साइंस की क्लास class 24 एप्लीकेशन पे करने वाले हूँ। और ख़ास बात यह है कि जो आपकी ये जो क्लासेस है ना उनको वेबसाइट पे भी लेके आया गया है।
वेबसाइट पे आप ये क्लासेस जो है वो कर सकते हो और साथ में जो है ना वो आप डाउनलोड भी कर सकते हो क्लासेस को और आप लैपटॉप पे भी ये क्लासेस देख सकते हो। तो पहले तो ये था सिर्फ फोन पे दिखती थी, आप फोन पे नहीं, आपके लैपटॉप पे भी ये क्लासेस जो है ना वो दिखेंगी। मैं आपको मैं देख लेती हूँ यहाँ पे आपका जो क्या है, कितना आपकी क्लासेस ज्वाइन नहीं कर पा रहे हो आप, मैं एक बार पूछ लेती हूँ अगर कोई भी चेंजेस इसमें रहेगा। अदरवाइज जैसे मैंने आपको बताया है क्लासेस जो हैं वो वैसे ही चल रही हैं, उसमें तो कोई कहीं पे भी बदलाव आपका नहीं है, तो आप वहां से देख सकते हो, ठीक है। चलिए अभी के लिए guys thank you so much, bye bye, good night, take care. हम मिलते हैं कल शाम को सात बजे और सात बजे वीकली current affairs जो है ना वो करने वाले।